नॉन फार्मा में से एक जो शेयर है वो Ashok Leyland है। ये धीरे धीरे थोड़ा कैचअप कर रहा है अपने बड़े प्लेयर Tata Motors को देखते हुए, तो क्या ये 200 के पार हो जाएगा Ashok Leyland? चंदन सर एक बार आपका व्यू चाहिए इस पे Ashok Leyland.
व्यू है, इनफैक्ट खरीदारी की हम सलाह दे रहे हैं। यहाँ पे कंसोलिडेशन ब्रेकआउट हुआ है, छह सात दिन से continuously high top high bottom formation बन रहा है, तो 184 के सपोर्ट से आप पोजीशन रख सकते हो, ऊपर में एक सौ पचानवे से लेकर 200 तक के टारगेट के।
ठीक है, एक सौ पचानवे से 200 तक के टारगेट हैं।
कुछ और स्टॉक्स से बात करें तो पिछले साल का टॉप मूवर टाटा ग्रुप का था Tata Motors, 800 हो गया, 800 क्रॉस हुआ, रुका नहीं है वहां पे। अगर हम Tata Motors को लेके आए, इनफैक्ट आज का नॉन फार्मा में बेहतरीन परफॉर्मेंस में से है, करीब सात सौ पचानवे के आसपास ट्रेड कर रहा है। क्या ये 800 900 नेक्स्ट इसका पड़ाव बन सकता है कुछ?
तो अच्छा, मैं लास्ट वीक एक you know एक स्टैटिस्टिक एक रिपोर्ट पढ़ रहा था जहां पे एफ आई आई का जो फ्रेश पैसा आया है, देखिए banking is a given thing क्योंकि इंडेक्स में वेट्स काफी होते हैं, तो उसके बाद जो सबसे ज्यादा पैसा एफ आई आई का आया है in the last month, month and half, वो capital goods and auto and auto ancillaries में आया है। That is also one of the reasons कि आप इन स्टॉक्स में एक अच्छा सा स्पार्क देख रहे हैं। एंड अगर हम ओवरऑल सेटअप देखें तो बहुत से ऐसे स्टॉक्स हैं जो एक अच्छा सा बेस बनाने के बाद एक राउंड ऑफ अपमूव आया था, फिर बेस फॉर्मेशन हुआ था इनमें से काफी सारे नामों में, और फिर फिर से एक अपमूव शुरू हुआ है। Tata Motors also is in a very similar category. अगर आप पोजिशनल ट्रेड लेना चाहें तो 900 के हिसाब से मैं कहूंगा बिल्कुल ले सकते हैं। By the end of the year that's a fair target you know for this stock. हालांकि जो रिसेंट मूव आया है उसके बाद मेरी जो आइडियल रणनीति रहेगी इसमें वो बाय ऑन डिक्लाइंस की रहेगी। तो कहीं भी 775, 770 के जोन्स में मिले तो अक्यूमुलेशन शुरू कर सकते हैं, थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं, बट यहाँ से भी मोमेंटम प्ले के हिसाब से लिया जा सकता है। पोजिशनली 900 को आप जो आपने लेवल दिया उसी को टारगेट लेके चलें, और ऑन the down side करीब 925, 930 के सपोर्ट जोन्स हैं जो as a stop loss act करेंगे।
बोटा ये शेयर थोड़ा वीक हो रहा है, इसने अपना रिसेंट हाई बनाया हुआ है करीब चौंतीस सौ रुपये के आसपास, वहाँ से खिसकते खिसकते फिर इसने नया हाई बनाया बत्तीस सौ का, अब ये तीन हज़ार के भी नीचे आके ट्रेड कर रहा है। तो इसने क्या किया कि धीरे धीरे करके ना, इसको स्टेप डाउन कहते हैं ना, स्टेप डाउन हो रहा है ये। एक बार जरा इसके बारे में पता कर लेते हैं। चंदन सर एक बार जरा इसको चेक करोगे, ये स्टेप डाउन करते करते करीब सत्ताईस सौ तक आ सकता है, सत्ताईस सौ पचास तक। मेरे पास 200 दिनों की एवरेज है डेली चार्ट पे, वहां तक आने के चांसेस कितने लगते हैं आपको?
देखिए, एस्कॉर्ट्स ने काफी दिनों बाद यानी काफी महीनों के बाद थोड़ा सा डल बिहेव करना स्टार्ट किया है। काउंटर ने थोड़े से नेगेटिव प्राइस पैटर्न भी बनाए, एक rough kind of head and shoulder pattern भी यहाँ पे बना था, तो थोड़ा नर्वसनेस है। बिकवाली की सलाह तो नहीं रखेंगे क्योंकि थोड़ा सा बायस्ड पोजीशन है और इस काउंटर को मैंने काफी अच्छी रैली एज की है पिछले लगभग दो सालों में, हजार ग्यारह सौ से लेके तीन हजार बत्तीस सौ तक के लिए। तो मेरे हिसाब से चार्ट सेटअप की बात करें बाकी सब चीजों को छोड़ के, तो कहीं ना कहीं एक बार के लिए अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ पचास आ सकते हैं, वहां पे वापस अक्यूमुलेट करने की सलाह बन सकती है।
एक शेयर मैं और पता करता हूँ सर, इसी तरह का एक वीक काउंटर है, वो है आयशर मोटर। हो रहा है, है हुआ नहीं है, ये हो रहा है। ये हो क्या रहा है ना, बयालीस सौ रुपये के आसपास का ना डबल टॉप बना रहा है। डबल भी क्या, अगर थोड़ा गौर से देखेंगे तो ट्रिपल टॉप जैसा बन रहा है, लेकिन इसका ब्रेकडाउन नहीं आया। तो क्या इसको शॉर्ट करना चाहिए कुछ या फिर नहीं करना चाहिए, क्योंकि कंफर्मेशन नहीं है ब्रेकडाउन का, बट हाँ रेजिस्टेंस है, रुक रहा है, तो फिर करें क्या, छोड़ना ही छोड़ दें क्या? No short no long, leave.
मेरे हिसाब से इसको अब शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि जैसा आपने बताया नियर अबाउट ट्रिपल टॉप आप कह सकते हैं, यू नो वैसा फॉर्मेशन यहाँ पे था। आज अगर आप कंफर्मेशन की वेट कर रहे हो तो देखिए ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट ये यू नो कुछ दिनों से कोशिश कर रहा था लेने की, आज उसके नीचे स्लिप हुआ है। फोर थाउजेंड का जो एक you know psychological you know number होता है उसके नीचे भी यहाँ पे आप देखें तो स्लिप हुआ है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे डाउनवर्ड प्रेशर जो है ये इसमें बना रहेगा। अब अगर बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड कर रहे हो तो यहाँ पे थर्टी नाइन ट्वेंटी का एक लेवल है जो आपके लिए एज टारगेट एक्ट करेगा। And if that is taken out then I think thirty eight sixty का एक यू नो क्लस्टर है जो as a you know target act करेगा ऑन द वे डाउन. तो करीब यू नो सौ डेढ़ सौ पॉइंट का यहाँ पे डाउन साइड जो है ये और यू नो आपको आता हुआ दिख सकता है। अब यहाँ पे स्टॉप लॉस कहाँ पे लेके चले, तो ठीक जो इसका ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज है four zero three zero four zero four zero का जो लेवल है इसके आसपास, तो इसको अपना स्टॉप लॉस लें। और जो ये प्रेशर हमें इतने दिनों से दिख रहा था आज उसका ब्रेकडाउन आता हुआ नजर आया है, तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट के यू नो और यहाँ से डाउन साइड के लिए इसको शॉर्ट कर सकते हैं।